हेलो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वर्पूल डेफ्रिजेटर 200 लीटर के बारे में तो इसका आज हम अन्बोक्सिंग करेंगे और उसके फिचर्स के बारे में जानेंगे मेरा नाम है सदीब आपका सौगते टेक पैक चैनल में तो देर नहीं करते हैं चलते हैं अधके हां तो दोस्तों पर इस के बात कराेंगे तो तुट यह जो वेहरेंट है यह परपल कलर में लियृण दिये है काफी ग्राफिक्स काफी अच्छे फ्लॉवस्वले ग्राफिक्स दिहसों और अच्छा लूक आ रहा है वहान पर 4 इंधर वाला रहा जिसके 32 limit पर इयर यहां पे उन्हों ने दिया है 200 L यहां पे इंटल सिंस्ट इनवर्ट टेकनोलोजी दिया है जहां से 95 वोल्ट यूज होता है और 25 येर का डिकनीबिलिटी है यहां पे इंसुलिट्र क्यलिबर टेकनोलोजी है ऑटोकनेक्ट वुअम इनवर्टर है और यह 10 साल की इसकी और यहां पर हम चेक करते हैं यहां पर उन्होंने विज्चन किया है कॉईल के बारे में फ्रांट डेज साइड एजेड रिजेटर तो गरम नहीं होगा क्योंकि यहां पर देखेंगे तो आप चीप करेंगे तो यहां पर कोईल भार इसके वावर जैसे यहां पर बं ती यह आपको करुद करना चाहिए और यह का मैनुल बटन यहां पर उन्होंने दिया है जाबै और बाकी में भागी की हाइज बार बड्न एक स्पीड है में एक वह भरने सिंट गया है यहां पर बड्सक्र पर चाहिक है और यहां पर मैजिक चुछब करके लिखा है जहां पे आप यहां पे सब जिस वगेरा रख सकते हैं अच्छी तरह से काफी टपने ग्लास है तो कंपार्टमेंट दो एक यह है दूतरा और तिसरा एक नीचे है यहां पे हिक्सा फ्रेश शेंग दिया है जिसके टेकनोलोजी यहां पे आप वेजिटेपल रख सकत है और साथ दिन तक आपके वेजिटेपल फ्रेश रहेंगे ऐसे उन्होंने कहा है और यह अंडे रखने के लिए कंपार्टमेंट काफी अच्छे दिये उन्होंने तो यहां पे इसके अंदर उन्होंने की दिये तो अब फ्रिसको लॉक कर सकते हैं और नीचे यहां पे ब्र अच्छा है तो दोस्ता अगर यह इस वर्डपूल रिफ्रिजिटर के अगर बात करें तो सिंगल दूर में आता है यह इसकी जो कैपेसिटी तुनेट लीटर की है और यह फो स्टार में आता है इसके अंदर इन्वेटर टेकनोलाजी का यूज किया गया है जिसके वज़े स से इलेक्रिसिती काफी बचती है इसमें चाइल लोक है इन्होंने जो मेंचेन किया है कि साथ दिन तक यहां पर वेजिटेपल अच्छे रह सकते हैं और अगर आपकी घर की पावर कट होती है तो बारा गड़े तक दूद्ध खरब नहीं हो सकता है मैक्रो ब्लॉक टेकनोलो अगर आपका घर का वोल्टेज जो है नॉर्मल यह दो सब्सक्राइब के अंदर यूज होता है तो फिर आपको ब्लेने की ज़रूरत नहीं है तो काफी अच्छा है अगर आप मेरा ओपलियंट चाहोगे कि इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए तो मैं डेपिनेट्ली स सब्सक्राइब करूंगा तो आप यह जा सकते हैं सिंगल फैमिली के लिए और बजेटर रेफ्रीजेटर है काफी अच्छा है और इसकी जो प्राइज एमेजान पे साड़े सोला हजाल तक आता है और फिपकाट में मैंने देखा है यह साड़े पंद्रा हजाल तक है अगर आप उफर प्राइज में अगर इसको लेते हैं तो डेफिनेटल आपको अच्छी प्राइज में यह जरूर अगलाबल होगा और अगर आपके इस रेफ्रीजेटर के बारे में कुछ सवाल रहेंगे तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए मैं उस सवाल क कोशिश करों और अच्छ वीडियो से बनाता रहूंगा तो इस वीडियो को लैक किजें शेर किजे और अच्छ वीडियो को बनाता रहूंगा मिलेंगे नेक्स वीडियो में